अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन रोल। बहुत ही इजी और बहुत ही ज़्यादा tasty रेसिपी है। वैसे तो आप लोग ने चिकन रोल खाए होंगे, पर इस तरह का चिकन रोल आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सब में पहले मैंने यहाँ पर 250 ग्राम बोनलेस चिकन लिया है और उसके छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं और इसे धो के अच्छे से क्लीन कर लिया है। फिर मैं इसमें वन टीस्पून नमक ऐड कर दूँगी, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी ऐड कर दूँगी, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, डेढ़ टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक से डेढ़ टीस्पून तंदूरी मसाला ऐड कर देंगे, हाफ़ टी स्पून चिली फ्लेक्स और आधा नींबू ऐड कर देंगे, वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और टू टीस्पून गाढ़ा दही ऐड कर देंगे। अब इन सभी चीज़ों को हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अगर आपके पास टाइम है तो आप आधा घंटा इसे मैरिनेशन का टाइम दीजिए, नहीं तो आप इसे डायरेक्टली भी बना सकते हो। अब यहाँ पर मेरे पास टाइम नहीं है इसे रखने के लिए, तो मैं यहाँ पर डायरेक्टली बनाऊँगी। गैस पे मैंने एक कढ़ाई रख दी है और उसमें मैं ऐड कर दूँगी वन टीस्पून जितना ऑयल। ऑयल हम यहाँ पर बहुत कम ही यूज़ करेंगे। फिर हम मैरिनेट किया हुआ चिकन इसमें ऐड कर देंगे। अब यहाँ पर चिकन को अच्छे से भून लेंगे जब तक कि सभी मसालों की कच्ची स्मेल चली नहीं जाती और इतने देर में चिकन भी सॉफ्ट हो जाएगा। बोनलेस पीस है तो ये बहुत जल्दी कुक हो जाएंगे, इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। हमने इसे पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ दिया था। ये देखिए हमारे मसाले भी अच्छे से कुक हो गए हैं और साथ ही में चिकन भी अच्छे से डन हो गया है। अब हम इसमें आधा स्लाइस्ड किया हुआ शिमला मिर्च और आधा स्लाइस्ड किया हुआ प्याज ऐड कर देंगे। चिकन के साथ इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे एक से दो मिनट हम कुक करेंगे जब तक कि शिमला मिर्च और प्याज हल्के सॉफ्ट ना हो जाए। हमें बहुत भी ज़्यादा इसे सॉफ्ट नहीं करना है। अब यहाँ पर चिकन मुझे थोड़ा ड्राई लग रहा है तो मैं यहाँ पर एक से दो टेबलस्पून पानी ऐड कर दूँगी। बस और एक मिनट हम इसे कुक करेंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। और साथ ही में मैंने एक कोयला गरम करने के लिए रख दिया था, वो भी अच्छे से गरम हो गया है। तो यहाँ पर चिकन के बीच में मैं थोड़ी सी जगह कर लूँगी और एक छोटी सी प्लेट को सेट कर दूँगी बीच में। प्लेट के ऊपर गरम किया हुआ कोयला रख देंगे हम।
जैसे ही धुआँ निकलना स्टार्ट होगा, वैसे ही हम इसे ढक देंगे। ऐसा करने से Chicken में अच्छा सा तंदूरी फ्लेवर आएगा। दूसरी तरफ़ मैंने एक बाउल में एक ऑनियन को स्लाइस्ड कट करके ले लिया है, जिसमें मैं थोड़ा पुदीना और हरी धनिया को बारीक कट करके ऐड कर दूँगी। तीन से चार चम्मच विनीगर के हम इसमें ऐड कर देंगे। आप अपनी चॉइस के हिसाब से इसमें कुकुम्बर, शिमला मिर्च या गाजर भी स्लाइस्ड कट करके ऐड कर सकते हो, पर मैं यहाँ पे सिर्फ ऑनियन ऐड कर रही हूँ। इसे अच्छे से अब हम हाथ से मिक्स कर लेंगे और साइड में रख देंगे। अब हम फिर से Chicken की तरफ आ जाते हैं। 10 से 15 मिनट हो चुके हैं Chicken को धुएँ में रखते हुए। अब इसमें एक अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर आ रहा है, जैसे कि हमें चाहिए था। यहाँ पर मैंने टू टेबलस्पून दही को अच्छे से छान कर ले लिया है। यहाँ पर हमें एकदम गाढ़ा दही चाहिए, या तो फिर आप एक कपड़े में इसे छान के ले लीजिए। इसमें मैं टू टेबलस्पून मेयोनीज ऐड करूँगी। टू टीस्पून हरी चटनी ऐड कर देंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे साइड में रख देंगे। ये हमारा क्रीमी सॉस रेडी हो गया। ये देखिए इसका टेक्सचर कितना क्रीमी है। अगर आप जो दही ले रहे हो उसमें पानी होगा तो ऐसा क्रीमी टेक्सचर आपको नहीं मिलेगा। आटा गूंथते वक्त मैंने यहाँ पर एक कप मैदे में हाफ़ टी स्पून नमक और एक टेबलस्पून ऑयल ऐड करके एक सॉफ्ट डो बना लिया है। आधा घंटा आटे को रेस्ट देने के बाद हम इसके पेड़े बना देंगे और इसे बेलना स्टार्ट करेंगे।
इसे बेलते वक्त हम मैक्सिमम इसे जितना बड़ा बेल सकते हैं उतना बड़ा इसे बेल लेंगे। इसे बेलने के बाद हम इसके ऊपर ऑयल लगा लेंगे, अच्छे से ऑयल को स्प्रेड करेंगे पूरी रोटी के ऊपर। ऑयल लगाने के बाद फिर उसके ऊपर आटा डाल देंगे इस तरह से और इसे फोल्ड कर लेंगे। लेयर्स के लिए आप अलग-अलग तरीके यूज़ कर सकते हो। मैं ये तरीका यूज़ कर रही हूँ। ये बहुत ही सिंपल तरीका है लेयर्स के लिए और बड़े आसानी से लेयर्स भी आ जाते हैं। फिर हमें इस तरह से फोल्ड करके पेड़े के फॉर्म में रोल कर लेंगे। सूखा आटा डस्ट करके हम इसे फिर से बेल लेंगे। इसे बेलते वक्त हमें पतला ही बेलना है, जैसे कि हम रोटी को बेलते हैं। पराठे की तरह हमें मोटा नहीं बेलना है, इसे पतला ही बेलना है। ये देखिए हल्के हल्के लेयर्स दिखाई दे रहे हैं। एक पैन को मैंने मीडियम टू लो हीट पे गरम करने के लिए रख दिया था। पराठे को डाल के हम सेक लेंगे दोनों तरफ से। पराठे को सेकते वक्त हम इस पे अच्छे से ऑयल लगाएंगे, कोई भी जगह ड्राई नहीं होनी चाहिए।
उलट पलट करते हुए हमने पराठे को अच्छे से दोनों साइड से सेक लिया है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट पराठा बना है हमारा। अब बाकी सारे पराठों को भी हम इसी तरह से बना लेंगे। सभी पराठे बनाने के बाद अब हम असेंबलिंग करेंगे, जिसके लिए हमने एक प्लेट में एक पराठा रख दिया है। पराठे के बिल्कुल बीच में हम Chicken रखेंगे इस तरह से। Chicken की अच्छी क्वांटिटी रखना, तभी इसका असली टेस्ट आएगा।
फिर Chicken के ऊपर क्रीमी सॉस डाल देंगे, जिसे हमने बना के रेडी किया था। क्रीमी सॉस बनाते वक्त अगर आपके दही में पानी होगा तो chicken roll बहुत ही ज़्यादा सॉगी बनेगा।
इसके ऊपर अब हम डाल देंगे ऑनियन रिंग्स, जिसका सैलेड बना के हमने रखा था, और बस इसे अच्छे से फोल्ड कर लेंगे। हमारा chicken roll बिल्कुल रेडी है अब सर्विंग के लिए।
यहाँ पर मैं इसे टूथपिक लगा रही हूँ ताकि ये अच्छे से बाइंड हो जाए।
ये देखिए, और एक आपको असेंबलिंग करके दिखा रही हूँ। Chicken को पराठे के बीच में रख देंगे और उसके ऊपर क्रीमी सॉस ऐड करेंगे और फिर उसके ऊपर ऑनियन रिंग्स डाल देंगे और उसके बाद इसे फोल्ड कर लेंगे।
बस इसी तरह से हम बाकी के चिकन रोल्स भी रेडी कर लेंगे। ये देखिए, अब हमारे सभी चिकन रोल्स रेडी है सर्विंग के लिए।
बहुत ही यम्मी और tasty chicken roll बनते हैं। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ इसे शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।